आज मैं आपके लिए बहुत ही खुशखबरी वाली सूचना लेकर आया हूँ आर्मी मेस की 41,822 पोस्टों पे नोटिफिकेशन आउट हो चुकी है जी हाँ, जो भी केंडिडेट SSC GD की भर्ती दे चुका है, आर्मी GD की भर्ती दे चुका है कभी medical में आउट, कभी physical में आउट, तो कभी written में आउट उन के लिए फिर से आर्मी की भर्ती, आर्मी को जॉइन करने का सपना पूरा करने का बहुत अच्छा आपसर है क्योंकि इसकी जो age criteria है बहुत जादा है, 30 सार तक का candidate is form को fill कर सकता है याने जो आन्य भर्ती में over-raised हो चुका है, वो इस vacancy के लिए eligible है इसी के साथ जो भी candidate ये सो उस्ता है कि मेरी qualification पूरी नहीं हो पाई, मैं plus two पूरी नहीं कर पाई, अपनी मैं ग्रेजुएशन नहीं कर पाया, तो उनके लिए भी एक बहुत सुनयारा अपसर है, क्योंकि इसकी जो minimum qualification है वो 10th pass है जी हाँ, 10th pass candidate is form को fill कर सकता है अब मेरी कुछ student कह रहे थे कि sir, MES की vacancies के वारे में बहुत पहले से बाते उड़ रही थी कि इतनी vacancies अभी आएंगी, कल आएंगी, बरसों आएंगी एक दो साल हो गए यह सुनते होई, लेकिन आज दिन तक कोई भी vacancies नहीं आई, तो उन्हें मेरी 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 अभी हाली में official notification निकाली है, उसे दिखा के बता दू कि अब उन्हें निराश नहीं होना है, क्योंकि जो आपके vacancy है वो बहुत जल्द आने वाली है, बहुत ह थोड़ा सा mention किया गया है और थोड़ा सा एक आपको expected idea दिया गया है कि कब आपके जो exam है, कब आपके जो examination की जो form है, कब तक आ सकते हैं, देखे, यहाँ पे vacancies के बारे में बताया गया है, 10th pass के लिए भरवर के vacancy आई है, MTS की vacancy है और यह M8 की vacancy है, 2920 mate की vacancy है और MTS की 11, 1316 vacancy है, जो अपने आप में बहुत बड़ी vacancy है, center government की job है, एक तरह से regular job है, तो जो भी candidate अभी तियारी कर रहा है, तियारी करने के mood में है, वो उसको यह vacancy आराम से मिल जाएगी, यह मैं आपको एक तरह से guarantee देता हूँ, जो भी अच्छे से तियारी करेगों से यह vacancy बहु वो शायद B.Tech हो सकता है, या कोई diploma हो सकता है, तो वो थोड़ी कम है, उनके बारे में हम बात नहीं करेंगे, हम सिर्फ जो majority vacancy है, उनके बारे में एक तरह से देखेंगे कि वो vacancy बहुत जादा amount में है, देखिए 27,000 है, 11,000 के लगवग है, 1000 के लगवग है, तो जो यह vacancy है यह कब से फिल होना शुरू होंगी, इसका idea थोड़ा सा MES ने दिया हुआ है, यहाँ पे साफसा mention है कि जो आपकी जो भरती का procedure है, वो within one week start कर दिया जाएगा, देखिए यहाँ पे यह line mention की गई है, और कुछ vacancy जो है SSC फिल करेगा, कुछ UPSC फिल करेगा, ऐसा बताएगा means फिल की जाएगी, मेड यह मेड यह mean पेक्जान की गपता थोड़ा होता है, उससे पहले क्या होता है, आपका written exam ही होता है, कि आपको physical यह medical test उसके बाद होता है वह बहुत अच्छी होने चाहिए तक ही आप अपनी इस जॉब को प्राप्त करने का सपना पूरा कर सको तो उसके लिए MCS Academy की पूरी टीम आपके लिए दिन रात तत पर है आपको क्या करना है आपको Google Play Store से MCS Live Guru आप डाउनलोड करना है उसमें enroll करके आपको various courses देखेंगे जैसा आप जानते हैं जो भी 10th past exam होते हैं या 10th past exam है उनका जो ideal syllabus रहता है वो यही रहता है कि आपको journal knowledge आपको math आपको reasoning आपको English आपको इंगलिश आएगा और charges बहुत ही minimum रखे गए हैं तो जो भी candidate इस form को fill करने वाला है वो ज़रूर MCS Live Guru आप डाउनलोड करे और अपने इन courses का लाब उठाए और जो भी candidate इस vacancies के बारे में इन courses के बारे में कोई भी further information चाहता है वो MCS Academy के दिएगे numbers पर contact कर सकता है इसी तरह job related notification से जूड़े रहने के लिए आज ही subscribe कीजिए हमारा MCS Academy का YouTube चैनल Thank you झाल